हलो एब्रिवन तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोग के लेकर आया हूँ एक बजट वाइलेस एयरफोन जिसको हमें बेजा है मियूलो न है इस एयरफोन का नाम है वंडरलू 500 मियूलो एक आडियो कंपनी है जो बजट में वाइलेस याडफोन वाइलेस एडफोन बनाती है मियूलो का अगर मैं फुल फॉर्म बताउं तो वह है मूजिकलवर उसके साथ-साथ उने जो है हमें एक बजट वाइलेस हैडफोन भी बेजाए जिसके बारे में मैं जो है अगली वीडियो में आप लोगों से बात करूँगा तो आज की वीडियो में हम जो है इसका अन्बॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले है कि किस तरीके का परफॉर्मस दे देता है क्योंकि यह सिर्फ और सिर्फ पंदरा सो रुपे में मिलता है और इसकी जो स्पैसिफिकेशन है वो काफी जाधा कमाल किया है तो इसका यह पैकेज जो है मेरे पास दो तिन दिन पहले ही आ गयता है लेकिन मैं इसको यूज कर रहा था ताकि मैं आप लोग को एक अच्छा रिव्यू दे सकूँ तो गैस बिना किसी टाइम वेस की हम वीडियो की शुरुबात करते हैं उससे पहले आपको बस एक छोटा सा काम करना है वो यह कि नीचे एक सब्सक्राइब कर बटन होगा जो रैड से कलर कर तो फटफट से इसके बॉक्स को देख लेते हैं तो गाइस इस तरी की पैकेजिंग आपको मिल जाती है यहाँ पर इमेज बना हुआ है यह फोन का वंडलू 500 मिलो की ब्रैंडिंग है अगर आप ध्यान से यहाँ पर पढ़ेंगे तो आपको यहाँ ब्लुटूथ 5.0 लिख को सपोर्ट करता है 10 mm का इसका स्पीकर ट्राइवर है उसके साथ साथ यह 138 mAh की बैटरी इसमें है और IPX7 को सपोर्ट करता है वाइस असिस्टेंट टेक्नलोजी मतलब गूगल असिस्टेंट और से रिव अगरे को जो है आप इसमें इनेबल कर सकते है वटावट से इसको देख लेते हैं इस तरीके की एक और बॉक्स जो है हमें इसके अंदर मिल जाता है इसको जो है हम उपन करते हैं तो यह रहे मियूलो के वाइलेस यह फोन तो गाइस इस तरीकी की पैकेजिंग हमें मिल जाती है इसको पहले हम निकालते है देख लेते इसमें और क्या मिलता ह हमें side में तो guys इसमें हमें जो है दो extra ear tips मिल जाती है उसके साथ साथ इसमें एक USB cable मिल जाती है charging अगरे के लिए और यहां पर कुछ manual user manual guide अगरे जो है मिल जाते हैं तो यह एक warranty guard हो सकता है शायद इस तरीके का और यहां पर manual card है यहां पर सारी functionality के बारे में बताया गया है जिसके बारे में आपको आगे वीडियो में detail में बताने वाला हूँ तो इसमें से निकाल लेते हैं इस तरीके का wireless earphone जो हमें देखने को मिल जाता है अगर मैं इसका मेरा first impression दूँ तो बहुत ही जादा light weight यह मुझे लगे हैं बिल्कुल भी heavy नहीं लगे हैं जिसके कराण आपके neck पे जो है कोई भी असर नहीं होने वाला है और अगर आप इसे ध्यान से देखेंगे तो यह थोड़े tilted है यानि कि जब आप इसे अपने neck पे टाएंगे तो यह fix हो जाएंगे इस दो दर नहीं होंगे उसके लावा left और right में आपको जो है दो बैटरीज मिल जाएंगी left वाले में आपको यहापे Mulo को जो है ब्रैंडिंग मिलेगी और right वाले में आपको यहापे माइक मिलेगा और तीन बटन मिल जाएंगे इन तीन बटन की खासे दी है कि different different functionality को यह support करते हैं जैसे कि अगर आप power on off के बटन को double bar press करते हैं तो आप recent call कर पाएंगे और अगर आप volume up के बटन को double bar press करते है तो आप next song को play करेंगे वहीं अगर आप double bar press करते हैं अपने volume down के बटन को तो आप previous song को play कर सकते हैं तो इस तरह की functionality जो है यह तीन बटन दे देते हैं अगर मैं बात करू चारजिंग की तो यहाँ पे अलग से port दिया है यह USB port है तो अगर आपके घर में जो भी USB charging जो होगा normal वो इसको support करता है और आप उसके तुरू से charge कर सकते हैं और यह जो है flat cable के साथ आता है तो one of the favorite cable है मेरी क्योंकि यह काफी जादा मजबूत होते हैं उसके अलावा यह जो है like उलजते नहीं है अगर उलजते भी है तो काफी जल्दी यह solve हो जाते हैं अब अगर मैं बात तो जो काफी जादा cool मुझे लगे हैं और यह magnetic support करते है तो आप इसको attach कर सकते है magnetic tips के दुरू तो इस तरीके के wireless earphone हमें देखने को मिल जाता है तो सबसे पहले बात करेते हैं इसकी build quality और इसकी design की तो guys जैसे कि मैं पहले भी बदा चुका हूँ कि इसका weight है मुझे काफी जादा light लगा है उसके साथ है इसमें जो है आपको flat wire का support मिलता है पहले भी मैं जो है wireless earphone use कर चुका हूँ जिनके wire जो थे flat थे लेकिन उनकी quality मुझे बहुत जादा थिन लगी थी लेकिन इस वाली की quality है मुझे काफी जादा पसंद आई है क्योंकि यह ठिक आपको wire मिल जा और यह जो है IPX7 को support करता है यानि की water resistance और इसका sweat proof अगेरे जो है आपको अच्छा खासा इसमें मिलता है अब अगर मैं बात करूँ इसके magnetic clip की जो आपकी ear tips में मिलता है वो भी काफी बढ़िया है लेकिन मुझे एक जो issue लगा है वो यह कि इसका जो magnetic जो है वो थोड़ा सा और hard होना चाहिए था like strong हमें मिलना चाहिए था थोड़ा मुझे light लगा है उसके अलाबा build quality जो है overall मुझे इसकी बढ़िया लगी है तो आप बात करेते इसकी connectivity की तो guys इसमें जो है हमें Bluetooth 5.0 का support मिल जाता है यानि की low power consumption इसका मतलब यह कि इसमें जो battery बगे रहा है वो जल् ही जाता बड़ी हो जाती है like 10 meters से जादा की range या आराम से हमें दे देता है और यह जो है दो devices के साथ एक साथ connect हो सकता है तो आप दो devices को एक ही headphone से use कर सकते हो अपने हिसाब से और अगर मैं real time की usage की बात करूँ तो मेरा phone always जो है pocket में रहता है या table way side में रखा रहता है तो को से अच्छा feature जो मुझे लगा है वो इसका battery life ही लगी है यह आपको बहुत ही कमाल की battery life दे देती है इसको मैंने 0% से लेके 100% तक चार्ज किया था जो की कम से कम एक गंटे 45 मिट में चार्ज हो गया था उसके बाद इसने music playback time जो है कम से कम 6-7 गंटे तक मुझे दिया है इसम इसके करना आपकी battery बच जाती है अगर आपको फिर से on करना है तो आपको बस middle वाला बटन थोड़ी देर के प्रेस करना है और वो on हो जाएगा और automatically आपके device से पेर हो जाएगा तो guys battery backup के मामले में trust me यह काफी बढ़िया है कम से कम 7-8 गंटे तक की जो है battery backup दे देता है तो pressure बढ़ता था और मेरे जो ears है वो pain होने लगते थे लेकिन इन earphone को जो है मैं कम से कम 2 दिन से regular use कर रहा हूं इसमें आपको bass मिलता है वो काफी बैलेंस bass मिलता है like smooth bass मिलता है जिसके कारण sound की quality काफी अच्छी होती है और long time के लिए आप इसको पहन के रख सकते हो तो यह soft music होता है उसमें जो भी instrument और play हो रहा है तो वो हमें अच्छे से सुना ही दे देते हैं तो guys sound quality के मामले में भी मुझे काफी बढ़िया लगा है boat rockers में मुझे सिर्फ और सिफ एक कमी लगी थी वो थी उसके पंची बेस को बहुत जादा heavy base था तो उसको यह earphone पूरी तरीके से कमी उसकी पूरी कर देता है कि यह Bluetooth 5.0 को सपोर्ट करता है IPX7 को सपोर्ट करता है और इसमें CSR की आपको chipset मिलती है vibrational motor अगरे है notification के लिए तो काफी कमाल की feature आपको मिलते हैं जो कम से कम 3,000 रुपे के यह earphone में आपको देखने को मिलते हैं अभी के टाइम पर तो बढ़िया है मैं आपको recommend करता हूँ पूरी अच्छे तरीके से बहुत अच्छा option यह 1500 में निकल के बाहर आया है तो guys इस वीडियो में सिर्फ इतना ही तो अगली जो वीडियो आने वाली है वो इस headphone की उपर होने वाली है Thunderstruck 700 इसको मैं personally use कर रहा हूँ इसका मैं एक proper review वीडियो आप लोगों के लिए ज़रूर लेकर आने वाला हूँ उसके साथ मुझे एक important update आप लोगों को देना था कि हमारे channel का first giveaway होने वाला है जिसमें मैं एक wireless earphone एक wireless headphone जो है giveaway करने वाला हूँ उसके लिए मैं एक dedicated video बनाऊँगा एक दिड़ मिनिट की वो वीडियो होगी जिसमें मैं steps बताऊँगा कि कैसे आप participate कर सकते हैं बहुत ही जादा easy steps है और अगर आप वो follow करेंगे तो आप participate और वो जो वीडियो है सफते ही आने वाली है तो stay tuned with us आप चैनल को subscribe कर लिजे ताकि वो वीडियो जो है आप तक सबसे पहले मैं ला सकूँ तो thank you so much guys for watching this video अगर आपको ये वीडियो रिवी वीडियो अच्छा लगा तो please एक लाइक ज़रूर दीजे मिलते हैं नेक्स वीड